गूड मॉर्णिंग श्टूडेंट्स आज हम लोग आपका चैप्टर कम्लीट करने जा रहे हैं तो उसमें स्टूडेंट्स अनलोग कुछ चीजे डिसकस करेंगें आज आपका पहले मैंजब फॉल्लविंग चैप्टर की एक्रसाइज में हैं उसको डिसकस करते हैं थींद्स तो सकता करते हैं यह है है को मॆ अइस कॉलम का यृम बी बडीक Janinell को अनोंकर फॉटेशॉप में को सॉटकर की ना की इसका ओक प्रस्टूल का नेम डिया वा तो हम लोग को यह देखना है कि कौन सा shortcut किस से match करता है सबसे पहले है column A में M जो आपनी book खोलिए book में देखें कि यहां किये किस में है तो students book according यह आप वहाँ पर भी देख सकते हैं इसके लावा आप first chapter आप अपनी book खुलिजिए book open कीजिए just जो आपका cover है कि उसके से पीछे यह आपको खुब सारी shortcut कीज दिखेंगी वहाँ पर देखिए photoshop cs3 लिखा हुआ है कि वहाँ पर आपको मिलेगा fourth number पर मार्क्यू टूल मार्क्यू टूल में M है से आपका आता है मार्क्यू टूल फिर आपको वहाँ पर बाकि सारे सब दिखेंगे क्या क्या है क्या क्या नहीं है तो आइए डिसकस करते हैं अपके बारे में फिर सेकेंड के आप ethonna के के से स्चुदेंट daha आपका है स्लाइस टूल में तरी कशी के स्चूड कि आ यह स्चूड कुड है आपका स्लाइस टूब कर नेक्स है आप यह मिन ला सो टूल कौन से टू इंस लाइस सो टूल आप यहाँ आपके दो और बच्छते हैं डबलू एंड एंड करके लिख दीजेगा M से मार क्यूब टूल के से स्लाइस टूल एल से लैसोर टूल डबलू से ट्विक सेलेक्शन टूल एंड सी से आपका है क्रॉप टूल के बाद आते हैं आपके जो कुछ एंसर फॉलॉइंग कोश्चन से थो उन पर सबसे पहला कोश्चन है वाई फोटोशॉप एप्लिकेशन इस यूज़ तो इस फोटोशॉप एप्लिकेशन को यूज़ करने का सबसे बड़ा रीजन जो है हो है एडिटिंग ऑफ दा इमेज़ेस एडिटिंग ऑफ दा इमेज़ेस फोटोशॉप एडिटिंग टूल कैसा टूल यह है एक एडिटिंग टूल किस लिए उसको जाती है इमेज़ेस को एडिट करने के लिए इन हैंस करने के लिए और उनके अपीरेंस को बेटर करने के लिए इसका यूज होता है next state the importance of lasso tool in Photoshop अब देखिए स्टुडेंस लैस्टूल का यूज क्या होता है उसकी इंपोर्टन्स क्या होती है इसके बारे में आप को डिसकस करना है तो लैसटूल का सॉटकट क्या होता है स्टूज्ट लैसटूल का सॉटकट होता है जिस पर हम लोग अब डिसकस करें है ठीक है अब आपनी बुक को उपन कर सकते हैं चाहिए तो या फिर आपना इसमें देख सकते हैं कि लाज़ रूल क्या स्विदेंस किसले होता है सबसे पहले इसका वर्क इसका वर्क होता है फ्री हैंड सेलेक्शन एन इमेज कैसा स्थ्टेंट इमेजड़ को फ्री हैंड सेलेक्शन का यूज़ करने के लिए होता है अब है लासर आनुट लासर में देख यूज़ तो स्लेक्ट अन इर्रेगुलर साइज उफडम इमेज पाइन इमेज टाह दा है Clos प्रण ना हो उसको यूज़ करने के लिए उसको उसको sekarang करने के लिए याय सदून का यूज़ करते हैं इस हचाओ मेन भाई एडिटिंग एडियं इमाज तो तो सीडेंड कोई एडिट綾 एन मफर मतलब होता है कि एडिएडिय एडियन इस एडिवा गरी के मतलब होता है करना उसकी एमेज को एडिट करने से मतलब उसको क्रॉप करना उसमें जो कलरज है उनमें थोड़ी छहर्चाड़ करना मतलब सुलेंट उनOSE क 때는 कहलें का तरह U. juB PR बॉराइट्नेस है उस इमेज की उसको कम करना ज्यादा करना एंड और इसनल इमेज के साथ हम लोग जो कुछ भी गुवार करते हैं एक्स्ट्रा वक वो सभी आपका उस एमेज की एडिटिंग होती है फिर वो किसी भी टूल की मेज़त से की जाए उसे हम लोग एडिटिंग कहते हैं या फिर एडिटिंग एक सिंपल सब्दों में कहा है चेंजिंग ऑफ इमेज थ्रू टेक्नॉल थ्रू कम्प्यूटर या फिर किसी भी थ्रू टूल्स बाइकॉर्डिंग टू आर यूज जैसी हमारी रिक्वार्मेंट होगी हम उसके अपना चेंज कर सकते हैं तो यह होता है आपका किसी एक इमेज को एडिट करना सो स्टुडेंट्स आज के लिए हम लोग इतना है रखते हैं आपके वीडियो में आगे कर डिसक्सम करेंगे हैं फिर कभी आप इस वर्क को अपनी नोट बुक में कर लीचेगा थैंक यू कर दो हैं टाई हैं आपके खिता हैं आपके वीजियों और रहा हैं आपके वीजियों आपके जए टो सकते हैं